Hello everyone, welcome back to channel. So I start करते हैं Nifty और bank Nifty को एनालाइज करना और देखते हैं नेक्स्ट वीक क्या रहनी चाहिए आपकी ट्रेडिंग अप्रोच Nifty और bank Nifty को ट्रेड करने के लिए। मेरा नाम है श्री रजत राजौरिया। वीडियो शुरू करने से आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। सो आइए स्टार्ट करते हैं Nifty bank Nifty को एनालाइज करना हमारे फॉर्मेट से, जिस फॉर्मेट में हम Nifty bank Nifty को एनालाइज करते हैं। तो 3rd January 2024 की एक्सपायरी को हम एनालाइज कर रहे हैं। Nifty इस वीक में क्लोज हुआ है 21,731 पे, लगभग 382 पॉइंट्स की तेजी देखने को मिली है। 1.79% अप Nifty आपको वीक ऑन वीक बेसिस पे देखने को मिला है। कैंडलस्टिक पैटर्न की बात करें मंथली और वीकली टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं Nifty की वीकली टाइम फ्रेम की कैंडल, तो आपको एक कंप्लीट बुलिश कैंडल देखने को मिल रही है। लास्ट वीक की कैंडल आपको एक न्यूट्रल कैंडल देखने को मिली थी, बट नीचे से अच्छी खासी बाइंग आपको देखने को मिल रही थी। इस वीक में कैंडल आपको एक कंप्लीट बुलिश देखने को मिल रही है। वहीं पे अगर हम मंथली टाइम फ्रेम की कैंडल को देखें, जब हम वीकली टाइम फ्रेम का एनालिसिस करते हैं तो हमको वीकली और मंथली टाइम फ्रेम की कैंडल इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो मंथली टाइम फ्रेम की कैंडल अगर देखते हैं, दिसंबर मंथ में एक कंप्लीट बुलिशनेस आपको देखने को मिली है। मिड ऑफ द मंथ में कैंडल थोड़ी न्यूट्रल हो गई थी। लास्ट टू वीक में जो बाइंग आई है उसके कारण Nifty में आपको एक मंथली टाइम फ्रेम पे एक बुलिश कैंडल देखने को मिली है। तो यहाँ पे वीकली कैंडल हो जाती है बुलिश, मंथली कैंडल हो जाती है बुलिश। पुट कॉल रेशियो की बात करें 4 जनवरी की एक्सपायरी के लिए, तो पुट कॉल रेशियो 0.93 पे आसपास है, लगभग न्यूट्रल बना हुआ है। लास्ट वीक में पुट कॉल रेशियो 1.12 था, वहां से पुट कॉल रेशियो गिर के 0.93 आ चुका है। तो यहाँ पे slightly neutral to bearish view आप put call ratio point of view से देख सकते हैं। F I I D I data की बात करें तो लास्ट वीक में एफ आई आई ने लगभग 6000 करोड़ की सेलिंग की थी। इस वीक में एफ आई आई पॉजिटिव हो चुके हैं, जैसा कि हमने देखा। तो पहले भी लास्ट टू लास्ट वीक में आपने देखा था अच्छी खासी बाइंग एफ आई आई कर रहे थे, बट बीच में एफ आई आई ने सेलिंग की, जिसके कारण मार्केट में फॉल भी हमको देखने को मिला। ये जो फॉल आया था मार्केट में, ये कोविड केसेस बढ़ रहे थे, उसके कारण प्रॉफिट बुकिंग के तौर पर देखने को मिला था। बट इस वीक में, लास्ट वीक में हमने देखा कि एफ आई आई ने लगभग 7000 करोड़ की बाइंग की है और डी आई आई ने लगभग 112 करोड़ की बाइंग की है, जो न्यूट्रल देखने को मिल रही है। News and events point of view से पूरा वीक ब्लैंक रहा है, कोई भी इवेंट या कोई भी न्यूज आपको देखने को नहीं मिली है ग्लोबल या इंडिया पॉइंट ऑफ व्यू से। अपकमिंग इवेंट्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट्स आने वाले हैं, परफॉर्मेंस डेटा बेस्ड इवेंट आने वाले हैं। वेडनेसडे को इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा, यूएस का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा और यूएस का जॉब ओपनिंग डेटा आने वाला है। फ्राइडे में यूरोपियन एरिया का इन्फ्लेशन डेटा और यूएस का नॉन फार्म पेरोल डेटा आने वाला है, मतलब जॉब डेटा, और इंडिया का सर्विस पीएमआई डेटा आने वाला है। सो इन डेटा पॉइंट्स पे आपकी नजर रहनी चाहिए, ये नेक्स्ट वीक में होने वाले डायरेक्शन को तय कर सकते हैं। बाकी सेक्टर की बात करें तो ऑटो, एफएमसीजी, फार्मा तीनों ने आज इस वीक में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। वहीं पे आईटी सेक्टर स्लाइट नेगेटिव आपको देखने को मिला है। मार्किंग सिस्टम से व्यू निकालने की कोशिश करें तो चेंज परसेंटेज 1% के ऊपर है तो plus one, monthly candle bullish plus two, weekly candle bullish plus one, put call ratio neutral है जीरो, एफ आई आर पॉजिटिव तो प्लस वन, कोई भी इवेंट नहीं है तो जीरो। तीन सेक्टर में से दो सेक्टर छोटे सेक्टर, यहाँ पे हम टू रेटिंग देते हैं, और आईटी सेक्टर नेगेटिव में है तो माइनस वन देते हैं। टोटल निकल के आता है six, six is a bullish rating. तो present state of market is on a bullish side. Next week के लिए मार्केट का बायस बुलिश साइड में रहने वाला है। अब आते हैं चार्ट पे और मार्केट का स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करते हैं और लेवल डिसाइड करने की कोशिश करते हैं कि कहां पे आपको बाइंग या सेलिंग जोन मिलने वाला है। तो यहाँ पे हमने देखा Nifty में अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल रही थी, बट यहाँ पे 21,500 के आसपास पहुंच के Nifty में एक शार्प सेलिंग आपको देखने को मिली है। ये कोविड केसेस बढ़ रहे थे, इसके कारण आपको एक शार्प सेलिंग देखने को मिली है।
बट इस सेलिंग को मार्केट ने पूरी तरह से इग्नोर किया और कंसिस्टेंटली मार्केट में एक बाइंग देखने को मिली। इस लेवल इस लेवल को क्रॉस करके मार्केट ऊपर के लेवल पे खड़ा हुआ है। तो लास्ट वीक हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल देखे थे। इस जो फॉल आया है, इस फॉल का रिट्रेसमेंट कहां तक होगा ये हमने चेक किया था। तो जो फॉल आया था इसका रिट्रेसमेंट 61.8 लेवल आप देख पा रहे थे 21,350 के आसपास था। यहाँ पे मार्केट थोड़ा अटका, बट यहाँ से आपको कंसिस्टेंट बाइंग देखने को मिली जिसने 21,600 का लेवल भी क्रॉस करके ऊपर के जोन में मार्केट को लेकर खड़ा हुआ है। अगर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल की बात करें, इंपॉर्टेंट लेवल्स अगर देखें नेक्स्ट वीक के लिए, तो यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो 21,750 से लेकर 21,800 का जो लेवल है ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन का काम करेगा, क्योंकि यहीं पे आके मार्केट स्ट्रगल कर रहा है। लास्ट टू डेज से मार्केट इस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है बट ब्रेक नहीं कर पाया। नीचे सपोर्ट जोन की बात करें तो जो पुराना हाई था जहां से मार्केट में फॉल आना स्टार्ट हुआ था, ये जो लेवल है एक सपोर्ट जोन का काम करेगा 21,600 से लेके 21,550 का लेवल। अगर मार्केट ऊपर से 21,800 के लेवल को ब्रेक करता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस 22,000 का Nifty को देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे अगर मार्केट में फिर से दोबारा से फॉल पैनिक आता है तो यहाँ पे आपको 21,600 का लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा। इस लेवल के नीचे अगर मार्केट जाता है तो 21,400 के आसपास मार्केट को सपोर्ट मिल सकता है। आरएसआई पर नजर डालें तो आरएसआई थोड़ा ओवरबॉट जोन के आसपास है, थोड़ा बहुत आरएसआई भी कूल ऑफ होगा, मार्केट थोड़ा साइडवेज हो सकता है। फिर हो सकता है कि जो रैली थी इसको रिज्यूम करता हुआ मार्केट देखे, तो हो सकता है वीक का स्टार्टिंग में मार्केट थोड़ा साइडवेज रहे, उसके मिड ऑफ द वीक या एंड ऑफ द वीक में मार्केट दोबारा से रैली करना स्टार्ट करे आइदर डायरेक्शन में। तो ये कुछ लेवल्स हैं, आई होप आपको लेवल्स क्लियर हुए होंगे Nifty में। अब आते हैं हम bank nifty में। bank nifty में अगर देखें तो सपोर्ट जोन की बात करें तो 48,050 से लेके 48,150 का जो लेवल है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन का काम करेगा। और bank nifty इस लेवल को पीछे क्रॉस करने की कोशिश की थी, बट एक बार क्रॉस करने के बाद ये जो रेजिस्टेंस है ये अब एक सपोर्ट का काम कर रहा है। तो यहाँ पे मार्केट इस रेंज में फंसा हुआ है 48,050 से लेके 48,600 का जो जोन है इसके बीच में मार्केट इस वीक में रेंज बना सकता है। तो ऊपर के लेवल पे देखें तो 48,500 से 48,600 का लेवल है। अगर ये लेवल क्रॉस होता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस 49,000 राउंड नंबर रह सकता है। बट अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता और अगर रिट्रेस होता है और 48,000 का लेवल ब्रेक करके नीचे आता है तो नेक्स्ट सपोर्ट जोन 47,400 से 47,500 का जो लेवल है ये हो सकता है। सो ऑब्वियसली बायर्स मार्केट में बुलिश साइड में है, बट मार्केट अभी एक रेंज में फंसा हुआ है। bank nifty और Nifty दोनों में अगर आप देखेंगे तो लास्ट वीक के लास्ट टू डेज में आपको एक साइडवेज जोन देखने को मिला है। इसके कारण मार्केट एक रेंज में फंसा हुआ है। जब तक रेंज ब्रेकआउट नहीं होगा तब तक मार्केट का न्यू डायरेक्शन तय नहीं होगा। तो नेक्स्ट वीक में होने वाले इवेंट्स पे आपकी नजर रहेगी, वो आने वाले डायरेक्शन को तय करेंगे। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है। वीडियो पसंद आए तो भी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.